जय शिव शंकर मित्रों, कैसे हैं आप सब? <clears throat> उम्मीद करता हूं आप सब मजे में होंगे। मैं आप सभी का हरीश पांडे आज आप मकर राशि वालों के लिए एक नया विषय लेकर के आया हुआ हूं और ये विषय बहुत महत्वपूर्ण है मित्रों। माना कि ये विषय केवल एक महीने के राशि परिवर्तन से संबंधित है, लेकिन ये जो एक महीने का राशि परिवर्तन करने वाले ग्रह हैं सूर्य, ये सभी नौ ग्रहों के राजा हैं। मित्रों, एक बात मैंने अनुभव की है, बाकी ग्रहों का परिवर्तन अपना प्रभाव कम या ज़्यादा डालती है, लेकिन सूर्य का राशि परिवर्तन एक महीने का तो केवल होता है, लेकिन इसका जो मतलब इफेक्ट होता है, बैड या गुड, ये जरूर पड़ता है मित्रों। ये कभी आपने भी अनुभव किया होगा। तो आज ग्रहों के राजा सूर्य के राशि परिवर्तन की सूचना लेकर के आया हुआ हूं और आज मैं इस इस विषय में आपको बताऊंगा। और सूचना ये है कि एक बात बता दूं कि सूर्य नीच राशि में, सूर्य नारायण नीच राशि में अपनी तुला राशि में जा रहे हैं। और दूसरी बात यह भी है कि बुध आदित्य नामक राजयोग भी बन रहा है। तो मिला जुला करके कैसा रहेगा ये राशिफल आपके लिए, अच्छा रहेगा या बुरा रहेगा? क्योंकि शनि भी वक्री है, sade sati भी है आप पर, ऊपर से सूर्य भी नीच के, तो यहाँ पर शनि परेशान करेंगे ज़्यादा कि सूर्य परेशान करेंगे, आपके बात दिमाग में सब बातें चल रही होंगी, ठीक है। तो चलिए इसका समाधान करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दो आवश्यक सूचना। पहली सूचना तो ये कि ये वीडियो आपकी चंद्र राशि पर आधारित है, और दूसरी सूचना ये कि अगर आप मेरे माध्यम से अपनी समस्या का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, फीस आपको देनी पड़ेगी। और हाँ मित्रों, डायरेक्ट कॉल ना करें, व्हाट्सएप पे मैसेज करें, ठीक है। तो चलिए मित्रों, वीडियो की करते हैं शुरुआत। देखिए मित्रों, सूर्य कौन है? मान सम्मान। सूर्य कौन है? सरकारी सर्विस, राजकीय सर्विस। जो भी लोग आईएएस, आईपीएस होते हैं, पीसीएस होते हैं ना, उनके कुंडली में सूर्य की स्थिति अच्छी होती है। और जिनका सूर्य अच्छा होता है वो हड्डियों से भी, भी मजबूत होते हैं, और ऐसे लोगों की आंखें भी मजबूत होती हैं। बुढ़ापे तक आपने कई ऐसे वृद्धों को देखा होगा कि बुढ़ापे तक उनके आंखों पर जो है कि चश्मा नहीं लगा। हालांकि ये और भी कारणों से होता है, ठीक है, तो आ, मतलब खान पान में, पोषण में कमी की वजह से भी होता है। तो यहाँ पर सूर्य मान सम्मान के कारक होते हैं, पिता के सुख के कारक होते हैं। जिसकी कुंडली में सूर्य अच्छे होते हैं उसे पिता का सुख जीवन भर मिलता है, पिता का सहयोग मिलता है। वहीं जिसकी कुंडली में सूर्य खराब होते हैं, खराब स्थिति में होते हैं, तो ऐसे व्यक्ति को पिता का पिता की घृणा मिलती है, नफरत मिलती है, पिता से कभी प्रेम नहीं मिल पाता है, पिता से धोखा मिलता है, ये सब स्थितियां आती हैं। ऐसा ऐसे ऐसे इंसान की हड्डियां कमज़ोर होती हैं और ऐसे लोगों के, के नेत्रों में बहुत जल्दी कोई ना कोई रोग लग लग जाते हैं या उम्र से पहले आंखें खराब हो जाती हैं। और ऐसे लोगों को सरकारी जॉब नहीं मिलती, ऐसे लोगों को प्राइवेट सेक्टर से ही अपना गुजारा करना पड़ता है। तो ये सूर्य जो हैं एक महीने के लिए जो परिवर्तन करते हैं, तो सिर्फ इनका एक महीने का तो ट्रांजिट होता है, ठीक है। अब देखिए, जैसा कि मान लीजिए जो लंबे समय के लिए जो ग्रह ट्रांजिट करते हैं, जैसे शनि, राहु या केतु, तो वो धीरे धीरे अपना इफेक्ट देते हैं। लेकिन जो ग्रह जितने कम समय के लिए ट्रांजिट मतलब ये करता है, वो उतना ही जल्दी जल्दी अपना प्रभाव देता है, तेजी से देता है। तो सूर्य यहाँ पर अपना प्रभाव तेजी से देते हैं, क्योंकि इन्हें केवल एक ही महीना एक राशि में रहना है। तो अब आइए जानते हैं कि सूर्य के नीच होने और, और ये बुध आदित्य नामक राजयोग बनने का आपको फायदा क्या मिलने जा रहा है। पहले हम ये जान लें, 17 अक्टूबर 2024 को भगवान सूर्य नारायण सूर्य नारायण जो है कि अपनी नीच राशि तुला राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां पर कि वे 16 नवंबर 2024 तक बने रहेंगे। तुला राशि में प्रवेश करते ही इनकी युति बुध के साथ हो जाएगी, तो बुध आदित्य नामक राजयोग बनेगा। बुध आदित्य राज, राजयोग मतलब सूर्य और बुध की युति का मतलब समझ लीजिए। सबसे पहले तो बुध की नीचता को कम कर दिया बुध ने, सूर्य की, की नीचता को कम कर दिया बुध ने। बुध और सूर्य जब आस पास एक साथ होते हैं तो सूर्य अपनी तेजस्विता से बुध की पावर बढ़ा देते हैं, और बुध चूंकि जिन्हें स्वयं नारायण का रूप कहा गया है, उनके उपस्थित होने से फिर सूर्य अगर नीच भी हो तो उनकी जो है कि नीचता कम हो जाती है, और दोनों के दोनों मिलकर के आपको मति देते हैं, बुद्धि देते हैं, धन देते हैं, संपन्नता जो है कि देते हैं। तो आइए जानते हैं कि आपको क्या-क्या मिलने जा रहा है इस सूर्य राशि परिवर्तन से। ठीक है मित्रों, तो देखिए आपके राशि से दसम भाव में, कर्म भाव में भगवान सूर्य प्रवेश कर रहे हैं। अब इससे क्या होगा कि अब आपके सुखों में बढ़ोतरी होना शुरू हो जाएगी, रुपए पैसे का सुख मिलना शुरू हो जाएगा, मित्रों का आपको साथ मिलेगा, सहयोग मिलेगा। कोई नया प्रोजेक्ट अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो बेहिचक आप शुरू कीजिए, बस आपके कुंडली में सूर्य की स्थिति अच्छी होनी चाहिए। और कोई नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो बेहिचक आप शुरू कीजिए, उसके लिए ये समय बहुत ही उत्तम है, बहुत अच्छा है। आपको जॉब चेंज करनी है तो उसके अवसर आपको इस, इस पूरे एक महीने में ज़रूर मिलेंगे और आपको कोई अच्छा जॉब मिल सकता है, मोटी सैलरी वाला भी आपको जॉब मिल सकता है। और यहाँ पर एक तरफ अधि मतलब जो आपके अधिकारी हैं या समाज के प्रतिष्ठित लोग हैं, उनसे आपके संबंध अच्छे बनेंगे। इससे क्या होगा कि आपका, आपकी धाक जमेगी, आपका जो एक रुतबा लोगों पर बनेगा और लोग आपको मान सम्मान देंगे, समाज में आपको मान सम्मान दिया जाएगा मित्रों, ठीक है। अच्छे लोगों से आपको यहाँ पर कई अच्छे लोगों से आपको लाभ मिलेगा, कई तरह का लाभ मिलेगा, धन लाभ मिलेगा, अन्न का लाभ मिलेगा, वस्त्र का लाभ मिलेगा, मतलब कई प्रकार के लाभ मिलेंगे आपको मित्रों, ठीक है। हर कार्य में कोई भी मतलब अगर सूर्य अगर केवल आपकी कुंडली में अच्छा है ना, तो हर कार्य में इस गोचर में, इस सूर्य के इस गोचर में हर कार्य में आपको सफलता हाथ लगेगी। जिस कार्य में आप हाथ डाल देंगे ना, समझ जाइए वो काम सफल होना ही होना है, ठीक है। प्रमोशन यहाँ पर आपको जॉब में मिलने की पूरी पूरी संभावना है और आप अगर जॉब खोज रहे हैं तो आपको कोई अच्छी पोस्ट वाली जॉब मिल सकती है मित्रों। तो ये राशि परिवर्तन तो आपके लिए सोने पर सुहागा है और बहुत ही शानदार है राशि परिवर्तन। इस राशि परिवर्तन में आपके सेहत में थोड़ा सुधार देखने को मिलेगा, ठीक है, सेहत में थोड़ा सुधार देखने को मिलेगा। तो अब यहाँ पर मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ, चूँकि ये राशि परिवर्तन शुभ है, बढ़िया है, तो उपाय बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। जाते जाते बस एक बार इतना कहूँगा कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्या का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, फीस आपको देनी पड़ेगी। और हाँ, डायरेक्ट कॉल ना करें मित्रों, मैसेज करें। मना करने के बावजूद आप लोग डायरेक्ट कॉल करते हैं और वो कॉल उठाई नहीं जाती है, तो क्या फ़ायदा, ठीक है। तो कॉल ना करें, व्हाट्सएप पर सीधा मैसेज करें, ठीक है। तो मैं चलता हूँ, जय शिव शंकर।